नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम। Saudi Today में आपका स्वागत है। खाड़ी देशों के साथ साथ देश और दुनिया की बड़ी खबरें आइए जानते हैं तफसील से, लेकिन उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि रोज़ाना आप खबरों से रूबरू हो सकें। बहिष्कार खत्म कराने के लिए Qatar के अमीर सऊदी अरब पहुंचे हैं। खाड़ी अरब नेताओं के वार्षिक शिखर सम्मेलन में हिस्सा लेने आए अमीर के Crown Prince ने गले लगाकर उनका स्वागत किया। इससे पहले दोनों देशों ने सभी तरह की सीमाएं खोलने की घोषणा करके संबंधों को सामान्य बनाने की दिशा में पहला बड़ा कदम उठाया था। गौरतलब है कि सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात, Bahrain और मिस्र ने साल 2017 के मध्य में Qatar से राजनयिक, कारोबारी और यात्रा संबंधों पर रोक लगा दी थी। इन देशों ने Qatar पर आतंकवाद के समर्थन का आरोप लगाया था। Qatar ने आरोपों को खारिज करते हुए इन प्रतिबंधों को अपनी संप्रभुता पर हमला बताया था। आपको बता दें कि ईरान के खिलाफ एक संयुक्त मोर्चा तैयार करने के लिए ट्रंप के दामाद और व्हाइट हाउस के वरिष्ठ सलाहकार जेरेड कुशनर लंबे समय से खाड़ी देशों के विवादों को सुलझाने में लगे हुए हैं। Qatar के साथ सालों से चले आ रहे कूटनीतिक कदम बढ़ाते हुए सऊदी अरब ने उसके साथ लगने वाली जमीनी सीमा और हवाई क्षेत्र को खोलने का फैसला लिया है। इस घोषणा के बाद अब Qatar के शासक सऊदी अरब पहुंचे हैं। सऊदी के इस फैसले के चलते इस कूटनीतिक संकट को खत्म करने की दिशा में आगे बढ़ा जा सकेगा। इस संकट के कारण अमेरिका के रक्षा सहयोगियों के बीच गहरे मतभेद हैं, सामाजिक संबंध खत्म हो चुके हैं और अरब देशों का परंपरागत गठबंधन टूट गया है। कुवैत और अमेरिका तीन साल से भी अधिक समय पहले शुरू हुए इस संकट को खत्म करने के लिए असफल प्रयास कर चुके हैं। हालांकि खाड़ी देशों के नेताओं के सम्मेलन से एक दिन पहले इस संकट को खत्म करने के लिए कदम उठाने की घोषणा की गई है। यह घोषणा ऐसे वक्त में की गई जब जो बाइडेन अमेरिका के राष्ट्रपति पद की शपथ लेने वाले हैं। इस घोषणा का समय विशेष कहा जाएगा क्योंकि हो सकता है कि सऊदी अरब ट्रंप प्रशासन को एक अंतिम कूटनीतिक जीत दिलाना चाहता हो, वहीं आगामी बाइडन प्रशासन के साथ गर्मजोशी भरे संबंध बनाना चाहता हो, क्योंकि ऐसा अनुमान है कि बाइडन का रुख सऊदी के प्रति सख्त हो सकता है। सऊदी अरब में कोरोना के मामले में लगातार गिरावट दर्ज की जा रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक कोरोना के 104 नए मामले मिले हैं। आंकड़ों के मुताबिक बीते 24 घंटे में कोरोना से 9 और लोगों की मौत हुई है। फिलहाल कोरोना संक्रमण के कुल मामले अब बढ़कर तीन लाख तिरसठ हजार दो सौ उनसठ हो गए हैं। वहीं मृतकों की संख्या अब छह हजार दो सौ पैंसठ हो गई है।
रिकवरी की बात करें तो बीते 24 घंटे में कोरोना से 146 लोग रिकवर हुए हैं। फिलहाल स्वस्थ हुए लोगों की कुल संख्या तीन लाख चौवन हजार सात सौ पचपन हो गई है। कोरोना के नए मामलों की बात करें तो रियाद में सैंतालीस, मक्का में 24 और पूर्वी क्षेत्र में 13 नए मामले दर्ज किए गए हैं। यमन के ईरान समर्थित हूती मिलिशिया ने कहा है कि उन्होंने साल 2020 में सऊदी अरब के सीमावर्ती शहरों में 75 बैलिस्टिक मिसाइलें दागी हैं। समाचार एजेंसी सिन्हुआ की रिपोर्ट के अनुसार समूह के सैन्य प्रवक्ता याह्या सराया ने कहा कि मिलिशिया ने पिछले वर्ष में सरकारी सैन्य स्थलों को लक्ष्य करके यमनी शहरों में अन्य 178 बैलिस्टिक मिसाइलें दागी। उन्होंने यह भी कहा कि पिछले साल मिलिशिया ने सऊदी अरब पर दो सौ सड़सठ बम से लदे ड्रोन हमले और यमनी शहरों के अंदर यमनी सरकार पर 180 अन्य ड्रोन हमले किए। पिछले साल हूती मिलिशिया ने सऊदी अरब पर सीमा पार से ड्रोन और मिसाइल हमलों को भी तेज कर दिया था, लेकिन सऊदी के नेतृत्व वाले गठबंधन के बयानों के अनुसार अधिकांश हमलों को रोक दिया गया था।